Hey guys, welcome back to my YouTube channel kaif creation. तो दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Neon Text create कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, वो भी जस्ट वन क्लिक के अंदर। Neon Text create करने के लिए ज़्यादातर लोग पिक्सार्ट एंड पिक्सल लैब जैसी application का यूज़ करते हैं, लेकिन उस application के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। लेकिन जो application के बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं, उसके अंदर आप जस्ट वन क्लिक के अंदर यानी 10 से 5 सेकंड के अंदर ही Neon Text create कर पाएंगे, जो भी आप टेक्स्ट क्रिएट करना चाहते हो। तो बहुत ही ऑसम सी application है एंड कैसे उसे यूज़ करना है एंड कहाँ से उसे download करना है, सब कुछ मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा, तो वीडियो को स्किप मत करना। एंड अभी तक मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाओ जल्दी से फॉलो कर लो। वहाँ पर भी मैं काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट अपलोड करते रहता हूँ एडिटिंग से related. So without wasting any time let's get started. तो दोस्तों, मैं आ चुका अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर। मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सी वो application है एंड कैसे उसे यूज़ करना। तो application का नाम है नियोन, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस application का है। एंड ये application आपको प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगी, आप वहाँ से download कर सकते हैं। एंड मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी चाहे तो download कर सकते हैं। तो अब मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसी application है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे नीचे, theme image, your photo and colour का। तो बेसिकली ये बैकग्राउंड्स है, तो आप जैसा बैकग्राउंड चाहें उसके ऊपर यहाँ पर टेक्स्ट को क्रिएट कर सकते हैं। तो थीम इमेज में आपको इस application की तरफ से कुछ बैकग्राउंड्स देखने को मिल जाते हैं, उन बैकग्राउंड के ऊपर भी आप क्रिएट कर सकते हैं। एंड योर फोटोज में आप चाहे तो अपनी गैलरी की किसी फोटो के ऊपर भी Neon Text create कर सकते हैं। एंड कलरफुल, ये जो कलर वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आप किसी भी प्लेन कलर के ऊपर भी टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर कलर वाले ऑप्शन पर जाता हूँ एंड यहाँ पर ये फोटो का बैकग्राउंड का रेशियो पूछ रहा है, तो यहाँ पर मैं फोर इंटू फाइव वाला रेशियो सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड कोई भी एक कलर का बैकग्राउंड यहाँ पर मैं चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं ब्लैक कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड सेलेक्ट करने के बाद कुछ स्टेप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको टैप टू इंटर टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको जो भी नाम का टेक्स्ट क्रिएट करना है उसको यहाँ पर टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ पर अपने चैनल का नाम टाइप कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं डन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो डन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो टेक्स्ट है वो नियॉन कलर में क्रिएट हो चुका है। एंड अब मैं आपको कुछ नीचे के ऑप्शन के बारे में भी बता देता हूँ। तो सबसे पहला बैकग्राउंड का ऑप्शन है, आप चाहें तो जो बैकग्राउंड का कलर है उसको फिर से अगर चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन मैं ब्लैक कलर ही रहने देता हूँ। एंड उसके बाद सेकंड नंबर पर मिलता है फॉन्ट का, तो आप चाहें तो जो टेक्स्ट है उसका फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे अच्छे फॉन्ट्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड आपको आपका नेट ऑन करके रखना है क्योंकि ये फ़ॉन्ट्स को download भी करना पड़ता है। तो मैं आपको फटाफट से दिखा देता हूँ कुछ फ़ॉन्ट्स को।
तो एक वही वाला फॉन्ट है एंड काफ़ी सारे आपको यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो काफ़ी सारे फॉन्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको जो भी पसंद आता है आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड फॉन्ट्स को सेलेक्ट करने के बाद अब आपको मैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर टेक्स्ट शेप का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप जो टेक्स्ट है उसकी साइज़ को एडजस्ट कर सकते हैं एंड काफ़ी कुछ आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। एंड आप चाहें तो इसे यहाँ से रोटेट भी कर सकते हैं। एंड जो एक एक फॉन्ट है, एक एक जो टेक्स्ट है उसके बीच में अगर आप स्पेसिंग देना चाहते हैं तो यह भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। एंड उसके बाद मैं आपके चौथे ऑप्शन के ऊपर लेके चलता हूँ, नियॉन इफेक्ट वाला, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये वाला। तो सबसे पहले आपको एक मिलता है आउटर ग्लो का, यानी जो नियॉन कलर का जो ग्लो आ रहा है उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं जहाँ पर भी आपको ठीक लगे। एंड इनर ग्लो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, तो उसको भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपको ठीक लगे उतना आप ग्लो रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। एंड शेडोज़ का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो उसको भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको लास्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्टिकर वाला। एंड स्टिकर वाले ऑप्शन पे जाके आप कुछ स्टिकर भी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, वो भी एकदम नियॉन कलर में ही स्टिकर भी ऐड होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने हार्ट वाला स्टिकर ऐड किया है। एंड आप चाहें तो जो कलर हैं नियॉन उनके कलर्स को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर नियॉन इफेक्ट में जाके कलर पे सेलेक्ट करेंगे एंड जो भी कलर आप चाहते हैं उस कलर का जो हमारा नियॉन फिल्टर है यहाँ पर लग जाएगा। एंड सब कुछ एडिट करने के बाद आपको सेव करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऊपर राइट कॉर्नर में, उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है एंड जो हमारी फ़ोटो है वो यहाँ पर सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर लेना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लेना ऐसी वीडियोस को आगे देखने के लिए। एंड कमेंट में जरूर बताना कि आगे आपको कैसी वीडियोस देखनी है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।